नमस्कार खबर दिन भर देख रहा है आप मैं हूँ लालित प्रजापती बड़ी खबर असके साथ शुरुआत करेंगे रायपुर से बड़ी खबर आयोध्या जाएगी साई कैबिनेट और राम लला के आशिरवाद राम लला का आशिरवाद वहां लिया जाएगा सीम विश्नुदेव साई ने बड़ा बयान दिया है कि जल्द ही वो अपनी कैबिनेट के साथ आयोध्या जाने वाले हैं इससे पहले अलग-अलग राज्यों के जो मुख्यमंतरी हैं वो अपनी अपनी कैबिनेट के साथ राम लला के दर्शन के लिए पहुंचे पूरी कैबि विश्नुदेव सायनेज बात की जानकारी दी है इतना ही नहीं जो विदेशों में भी जो राम भक्त है वह भी बाइस जनौरी के कारकम को लाइब देख रहे थे बहुत जल्दी बहुत जल्दी मंत्री मंडला युद्ध्या जाने वाला है राम लला के दर्शन को लेकर सवाल किया गया और तब जवाब आया कि बहुत जल्द साय कैबिनेट भगवान श्री राम के दर्शन करेगी ना सिर्फ दर्शन बलके आशरवाद लिया जाएगा राम लला के दर्शन के लिए साय कैबिनेट जाने वाली है सीम विश्नुदेव साय ने बयान दिया युद्या जाएगी मुखे मंत्री विश्नुदेव साय ने इस बात का इशारा किया इधार मध्यप्रदेश के मुखे मंत्री डॉक्र मोहन यादाओ जैन के सकौन मंदिर पहुँचे यहां उन्होंने भगवान कृष्ण और जगन्नात के दर्शन की आशिरवाद लिया इस दौरान उन्होंने का कि हर साल जगन्नात यात्रा में वो शामिल होते थे लेकिन इस बार तन से वो भुपाल में रहेंगे मन से भगवान की यात्रा में मौझूद रहेंगे उन्होंने सभी को जगनात यात्रा की बधाई दी आपको बताने कि भगवान जगनात की रथियात्रा कल उजेन शहर में निकलेगी लेकिन कल मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादाओ इस रथियात्रा में शामिल नहीं हो पाएंगे भक्ति च्वारीजी महराई साब ने इसकी स्थाबना करी तबसे में हमेशा अगर उजेन में रहा या आसपास रहा तो जरूर आता था इसी क्रम्जे आज भी मैंने अपनी उपस्ति दर्जर कराई है चुकि कल में भाजपा की प्रदेश करकरनी भोपाल में रहने वाली इसलिए मुझे महा रहना पड़ेगा भगवान का आनंद उजेन में चार गुना बढ़ जाता है और उजेन और बाबा महाकाल भगवान करश्णों और महाकाल की मितरता भी बहुत प्रसिद्ध है इसलिए साल में एक बार हरी हर मिलन बहुत अदभूत होता है और शे बाबा की करपा हम सब पे बनी रहे इधर मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने उजेन में कपिला गौशाला में पूजन किया आरती उतारी इस दौरान नन्य बच्णों को चारा खिलाया दुलार भी किया उन्होंने गौशाला में CSR से उपलब धाधुनिक पशू चारा मशीन और वाक्यूप करणों को देखा कपिला गौशाला के अच्चुता नंद जी महराजन गौशाला में किये गए नवाचार और गौशाला संबर्धन के मास्टर प्लान की जानकारी उन्हें दी विकलांग दिव्यांग एसी गोमाता जो सड़क पे घूमती है प्रत्य गोमाता को बचाना हम सबका दायत तो है इसी नाते से सरकार ने प्रबंदन किया है कि गोशालाओं में प्रबंदन बहतर करते वे गोशालाओं से संतों को जोड़ेंगे समाज को जोड़ेंगे और ल प्रबंदन से जोड रहा है राश्ट्री उच्चतर सिक्षा अभियान इसे रूसा भी कहा जाता है इसमें पर्चेज रूल और टेंडर जारी करने की प्रक्रिया में नियमों के उलंगन का मामला सामने आया है जान बूचकर मद्धिप्रदेश के कंपनियों और छोटे निर्म के सप्लायरों को नियमों को ताक पर रख कर ठेका दे दिया जल्द टेंडर के आदेश भी जारी होने वाले हैं नियूज 18 ने संबंद में उच्च्छा मंत्री इंदर सिंग परमार से बात की उनका साफ कहना है कि मामले से जुड़े तथ्य आने पर पूरे मामले की जांच क उसमें कुछ सुजालपुर का भी डाल सकता है बहुपाल का भी डाल सकता है दिल्ली का भी डाल सकता है कलकता भी डाल सकता है मुंबे उसको रोक नहीं सकते हैं किसी को भी टेंडर किरया से जो पात्र रखती है उसको भाग लेने से नहीं रोक सकते हैं इसलिए ये केवल जा सेह प्रभारी बनाया जाने पर वीजेपी निता सतीश उपाधिया ने का कि पार्टी नो जो भरुसा जताया है उसके लिए वो आभारी है इससे पहले भी उन्होंने मद्धिप्रदेश में रहकर काम किया है डबल एंजन की सरकार है तो अब मद्धिप्रदेश विकास के साथ आगे बढ़ रहा है कि मथब्रदेश के सह प्रभारी सतीश उपाधिया है तो किस तरीके से देखते है पहला रेक्शन किया है देखिए और आ जितिती है और हम लोगों करके हम काम करते हैं और मद्यप्रदेश तो वैसे भी पूरी तरह से भाजा पामें हैं मद्यप्रदेश के मन में मोदी जी है मद्यप्रदेश के पूरे पूरे मन में भारती जन्ता पार्टी समाई हुई है मोहनी आदर जी के नेत्रत में बहुत शांदार काम कर रही है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मद्यप्रदेश में 90 दिन के अंदर जो 557 के आसपास वाइदे किये थे सरकार ने मद्यप्रदेश में 90 दिन के अंदर लगभग 134 के आसपास अपने वाइदों को पूरा किया है तो 134 की गती आप देखें तो प्रती दिन के हिसाब से एक से डिगड़ वाइदा जो संकल्प मद्यबरदेश की सरकार ने महां की जंता से किये थे और वो संकल्प उन्होंने पूरा करने का कारी किया है और बड़ा अपडेट आपको आपकारी घुटाले से जोड़ा बता दे हैं रायपूर से बड़ी खबर आरूपी अरविंद सिंग और त्रिलोक सिंग धिलन को जेल कोट ने 11 जुलाई तक नियाई खिरासत में भेजा है एडी के रिमांड खत्म होने के बाद कोट में पेशी ह है और महादेव सक्टा मामले में भी बड़ा अपडेट मिल रहा है रायपूर से बड़ा अपडेट आपको बता दे हैं चौबीस अगस्त तक जेल भेजे गाए सभी आरूपी कोट ने नयाइक रिमांड पर इन्हें भेजा है स्पेशल कोट ने चौबीस अगस्त तक इन्ह थाना प्रभारी को जेल कोट ने उननीत जुलाइ तक नयाइक रिमांड पर भेजा है महिला T.I.C.V. ने गिरफतार किया था बीस हजार की घूस ले ते गिरफतारी हुई थी इन्हें भी उननीस जुलाइ तक नयाइक रिमांड पर भेजा गया है जाजगीर चापा जिले की पामगण के पामगण में ससहा रोड पामगण ससहा रोड इसे बोलते हैं यह बलौदा बाजार से रायपुर को जोड़ती है यह ना सिर्फ जानलेवा है बलके काहिलियत और करप्शन की एक मिसाल भी है सुनो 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 साहवान महरवान कदरदान अगर सस्ती हो गई है जान कुछ मीटर चल कर दिखाओ यहां सडक खोज कर बताओ जब बहरे हो जाएं नेता और हुकाम तब ऐसी सडक से सावधान सरकारी फाइलों में ऐसे सडक का नाम हासिल है लेकिन जमीन पर ऐसा कुछ खोजने की कोशिश ना करियेगा साइकल से लेकर ट्रक तक की सासे यहां फूल जाती है पामगर ब्लॉक के डोंगा कोहरोत गाओं की इस रोड से गुजरना मौत के कुए में बाइक चलाने जैसा रोमांच देता है ऐसा जबरन रोमांच जो इस इलाके के बच्चे से बुजुर्ग तक के लिए मजबूरी बना हुआ है गाओंवालों ने अफसर से निताओं तक सब की दहरी पर ना करगड़ ली लेकिन मजाल है के रोड बन जाए कलेक्टर एसपी के पास भेजते है एसपी कलेक्टर के पास भेजते है इंसान ना हुआ फूटबॉल हो गई बरसात में लोगों को गड़े और पानी तो गर्मी में धूल जान निकाल देती है कहने को तो भारी वाहनों पर बैन है लेकिन उसी बोड को मूँ चड़ाते 24 घंटे गाड़ियां चलती है 2017 से 90 किसानों के 9 करोड के मुआबजे के खेल मैट की 8 किलो मीटर की सड़क नर्क का एसास करवा देती है संस्कृती विकास का विस्तार करने वाली सड़क यहां कुछ न कुछ छीन लेती है जमेदारों की काहिलियत और करप्शन की जीती जाती मिसाल ये रोड डोंगा कोहराद भिलाणी जरैला धन गाउं कोशी धाबडी धिर्री सिर्री खर्खोद शुकला भाटा जैसे कई गाउं के लिए एक मात्र सहारा है मौझूद है पामगड के सजहा रोड के बीच जो है डोंगा को राद गाउं में जहां की सड़क पूरा कचुमर हो गया है कांग्रेस की सरकार ने भी किसीतरा की कदम नहीं उठाये जोछ सड़क के बीच में यहां मैदान पर उतरे हैं लगा तर नारा लगएँ कि सड़क बनाऊ यहां रोज दूर घटना हो थे यहां आए जाए मारोज परसानी हो थे देख लेवा कत्ता बड़े बड़े गड़ा है यही तो कम है और आगे रोड मा बहुत ज्यादा गड़ा है यही का मन की स्कूल ड्रेस ला देखा पूरा कैसे है वा एक दम से पूरा रोज की चाड़ मा सब कुछ हुआ लेकिन नतीजा से पर है मानों इंतजार किया जा रहा है गाओंवालों का गुस्सा भारतिय न्यास सहिता की हदों को लांगने लगे तब कोई सुनवाई हो सबसे कमाल की बात कलेक्टर आकाश छिकारा करते हैं वो यह कि इस विशय पर बात करने से ही इंकार कर देते हैं इसे ही कहते हैं अफसरी का जल्वा कि दरजनों गाओं नर्क की पीड़ा भोगे पर साहब के कान पर जू न रहेंगे क्योंकि जू रैंकती तो जवाब देते भागते नहीं हजारों लोग इस उम्मीद पर हैं कि वो सुबह कभी तो आएगी जब यह सड़क चम खाने के सामान की समय सीमा होती है एसे में एक्सपारी डेट का ध्यान रखना जरूरी होता है बलरामपुर मैंसे दो मामले सामने आए जहां सेहत के साथ खिलवार किया गया जलेबी बिगार देगी हाजमा पानी बिगार देगा सेहर एक्सपारी डेट का रखने ध्यान जिया खाने पीने के सामान को लेकर एक्सपारी डेट का ध्यान रखना बेहत जरूरी है ऐसा ना करने पर यह जानलेवा भी हो सकता है खाद्य पदार्थ को तैस हमें के अंदर इस्तमाल करने की जरूरत होती है नहीं तो ये सिहत को नुक्सान पहुंचा सकते हैं कई बार होटल और दूसरी जगों पर इसका ध्यान नहीं रखा जाता तस्वीरे देखिए तस्वीरे बलरामपुर की हैं जहां खाद्य विभाग कारवाई कर रहा है इस बनी हुई जलेबी को नश्ट किया जा रहा है इस जलेबी को बनाने के लिए जिस रंग का अस्तमाल किया गया था वो एक्सपायर हो चुका था बावजूद इसके होटल संचालक ने इसे जलेबी बनाने में इस्तमाल किया इस बात का खुलासा तब हुआ जब खाद्य विभाग ने जांच की जांच के दौरान होटल की इस गड़बड़ी का पता चला मौके से तेल और दूसरे खाद्य पतार्थों के सेंपल को भी जांच के लिए भीजा गया है जांच रिपोर्ट आने के बाद खाद्य विभाग कारवाई करेगा अब एक और तस्वीर देखिए तस्वीरें शाला प्रवेश उत्सवकी हैं और यहां एप्रेल में एक्सपायर हो चुकी पानी की बोतल को बांटा गया अधिकारियों कर्मचारियों के अलावा आयोजन में शामिल हुए बच्चों ने भी बोतल से पानी पिया कारेकरम का आयोजन जिला सिक्षा विभाग ने किया था मामले के सामने आने के बाद ये कहा जा रहा है कि पानी के सप्लाई करने वाली एजनसी पर कारवाई होगी लेकिन ये बड़ी लापरवाही है दापरवाही सिक्षा विभाग की भी है बिना जाज के पानी को बांटा गया बिरो रिपोर्ट निउज 18 इधर बुरहानपुर जिले के नेपान अगर जंगल में अवैद कटाई पर वन्विभागने सकती बरतनी शुरू की है अब जंगल में अवैद कटाई पर नजदा रखने के लिए डून की मदद ली जा रही है खंडवा वन्विभाग के CCF रमेश गणवाना ने 120 कर्मचारियों के साथ कॉमविंग गश्ट शुरू की है जंगल में तिकरवन करने वालों को कड़ी चेताव नीदी है आपको याद दिलाएं दो साल पहने नेपान अगर के वन्ख शित्र में पेड़ों की कटाई की गई बैतूल की भैजदेही तहसील के जिरी में एक अग्याद चर्म रोग ने सैक्ड़ों लोगों को चपेट में ले लिया है लगातार बढ़ता जा रहा है ये चर्म रोग दुद्मुहे बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक को हो रहा है चरीर पर चाले उभर रहे हैं एक दो दिन में चाले फूपते हैं घाओं का रूप ले लेता है स्वास्विभाग की टीम पिछले दो दिनों से गाओं में डेरा डाले हुए है सभी का परिक्षण किया जा रहा है डॉक्टर्स का कहना है कि फंगल इंफेक्शन की वज़़ा से हो सकता है और काफी संक्रामक है इसलिए एक से दूसरे इंसान को ये फैल रहा है इसमें देखा गया है जो बच्चे भी लाज के दोरान देखा गया है कि सिर्फ फंगल इंफेक्शन जैसा हो रहा है जो की थोड़ा साफ सफाई नहीं रखने से और एक बच्चे से दूसरे बच्चे को भी ये फैल जाती है इसलिए एक समूं में दस बारा बच्चे को ये कि दूइने मंदिर में पुझारी पर हमला कर दिया उसके बाद इलाका में दहिश्ट तारी हो गई खौफ का माहौल बन गया दरसल पुझारी मंदर पहुंचें तेंदूए ने उन पर हमला किया शोर सुनकर ग्रामी नाय तेंदुए को भगाया लेकिन तेंदुए मंदिर के अंदर चला गया इन्हें उमर्बन के प्रास्मिक सास्ति के इंदर में भर्ती करवाया गया फिर भूपा इससे आगे धार जिलास्पताल ने रेफर किया गया है ग्रामी नों की सूचना पर वन्विभा की टीम मौके पर पहुँचिये मंदिर के बाहर पिंजरा लगाया गया है फिलहाल तेंदुए को पकड़नी की कोशिश चल रही है यह सा मतलब हिमला कर दिया है खरगोन में परियावरण को लेकर चिंतित गायत्री परिवार से जुड़े वसंत वेहार कॉलनी के महिलाओं ने परियावरण संरक्षन को लेकर एक अनूठी पहल किया है परियावरण को बचाने के लिए महिलाएं सीट बॉल तयार कर रही है महिलाओं ने संकल्प लिया है कि शहर से लगे निधिवन और दूरस्त पाहडियों पर सीट बॉल के माध्यम से बारिश के मौसम में व्रक्षा रूपन कर इलाके को हरा भरा किया जाएगा परियावरण के संडक्षन को लेकर खरगोन में महलाओं ने अनूटी पहल की है एक सिटबाल का गोला बीच का तयार किया जा रहा है इस बीच को तयार करके परियावरण के हित में ये महलाएं जो है गोला बनाकर उसको बीच के गोले को पहाडियों पर विसेश रूप से जो जंगली छेत्रे वहाँ फेक केंगी और पोदार उपन करेंगी तो कुल मिलाकर मेलाओं का लक्ष है कि जो दिनों दिन जंगल कम होते जा रहे हैं परयावन खतम होता जा रहा है उसको बचाने को लेक हैं उन्हें कहीं बेठने के लिए चाओ नहीं दिखती है तो हमार उद्देश यह है कि हम ऐसी जगहों पर सीध बाल डाले जा पेड़ पौधे नहीं हैं वीरान पाहाडियां है जाकर इने डालें ताकि वहाँ पेड़ पौधे हो सके यही सोचे हमारी की परियावरन गिर्टा जा रहा है तो परियावरन को बचाने के लिए हमने वसंत बिहार की बेनों ने गायतरी परिवार से जुड़े हैं तो हमने यही सोचे की भाई हम यह सीड़ बाल डाल कर पेड़ पौधे जहां विरान बस्ती पाहाडी होने वहाँ पर जाके डाले और हारा भरा बनाए और जब सौ सौ रुपए के लिए लोग बहिमानी पर उतर आते हों तब शूक नगर्म के दिलशाद खान ने लाखों के जेड़ लगन की जड़ों से यह सब्सक्राव करने के लिए आसीज बही है गोल्डों नेने के लिए असुक नंगर आया पाई पचाड़ी गिड़ा रोल चवराय पर वहां से मेरा दोस्ट मिला पर मेरा आधार काड अपडेट करवा दो मुबाल नम्मल लिंक होना था उसमें मैं पहुंचा राजमाता चवराय लिंक करवाया और लिंक करवाने के बा पाद निकला बाहर निकलने के बाद डोनों गाड़ी सेंवा थी ऐरोटीलेक्स और उसमें मैंने टांग दिया और उससे मैं न मैंने बोला dł देखना तुम और मेरे पास कोना आया मैंने दो मिल्ट बात की दो मिल्ट के बाद गारी बहाँ पर नहीं थी तो मैंने देखा मैंने बोला उस दूस्ते मेरे पॉली सिन कहा गई वो तक चली गई मेरे बच्चों का खिलोना समझ के मैं ध्यान ले लिए बास मोटर साइकल पैसे उठा के मैंने एक खुटी बठांग दी घर पार तो मैं पता कब चला कि यह सोना है आज ही चला पता अच्छा आज सुबह चला बठांगी रही आप यह पोंचे टीम पोंचे इनकी कि हमारी थैल सब्सक्राइब करने लगे उनका सामान चोरी हो गया तो आप सभी लोगों के मार्जम से मैं सबसे हैं रोग करना चाहता हूं कि जब भी आप कोई कीमची सामान या गोल बगेरा कैश जब बैंक से लेके निगलते हैं तो आप उस समय कैजूल बिल्कुल नहीं रहें आप अपने घर से निकलें ऑफिस में जाना है जहां भी जाएं बहीं जाएं कहीं रुके नहीं और अगर संभव हो तो आप साथ में और इसी के साथ इस बुलिटन में इतना ही खबने जारी रहेंगे दुनिया में बढ़ते जलवाईयों परिवर्तन के लिए एक देश एक जुट होकर उठाएगा कदम जानिये कैसे एक अरब हाथों में है दुनिया की तक्तीर जो लिखेंगे एक नया भविश्य